Brought to you by Infinix.
केंद्र सरकार आधे से भी कम आईएएस अधिकारियों के साथ काम कर रही है और ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, केंद्र सरकार ने खुद ये जानकारी दी है। केंद्रीय कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग यानी कि DoPT ने संसदीय समिति को बताया कि केंद्र सरकार के साथ सिर्फ 442 आईएएस अधिकारी काम कर रहे हैं, जबकि कुल स्वीकृत पदों की संख्या एक हज़ार चार सौ उनहत्तर है। इसके अलावा देश भर में आईएएस अधिकारियों के एक हज़ार चार सौ बहत्तर पद खाली हैं। सिविल सेवा परीक्षा के जरिए हर साल 180 आईएएस अफसरों की नियुक्ति होती है। संसदीय समिति ने सिफारिश की है कि इसकी संख्या को बढ़ाया जाना चाहिए। ये सारी जानकारी DoPT की डिमांड्स फॉर ग्रांट्स रिपोर्ट 2023-24 में दी गई है, जिसे पिछले हफ्ते राज्यसभा में पेश किया गया था। अंग्रेजी अखबार द हिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र सरकार में ऑल इंडिया सर्विस के अफसरों जैसे आईएएस और आईपीएस की भारी कमी है, क्योंकि कई अधिकारी केंद्र प्रतिनियुक्ति में आना नहीं चाहते या राज्य सरकारें अपने यहाँ अधिकारियों की कमी के कारण उन्हें पद से मुक्त नहीं करना चाहती। रिपोर्ट के मुताबिक देश में आईएएस अधिकारियों की कुल संख्या 5317 है। समिति को यह भी बताया गया कि 115 आईएएस अफसरों ने अपनी अचल संपत्ति का रिटर्न फाइल नहीं किया है, जो कि अनिवार्य है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि सीबीआई में तेईस फीसदी पद खाली हैं। एक जनवरी 2022 से सिर्फ 175 अधिकारियों की नियुक्ति हुई है। इस संसदीय समिति के अध्यक्ष बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी हैं। दैनिक भास्कर अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक समिति ने यह भी सिफारिश की कि सिविल सेवा परीक्षा आयोजित कराने की अवधि को कम किया जाना चाहिए। समिति ने कहा कि सिविल सेवा परीक्षा के नोटिफिकेशन जारी होने से लेकर रिजल्ट जारी होने तक पंद्रह महीने का समय लग जाता है। समिति के मुताबिक इस पूरी प्रक्रिया में छह महीने से ज्यादा का समय नहीं लगना चाहिए। समिति ने यूपीएससी से यह भी पूछा कि सिविल सेवा परीक्षा देने के लिए आधे उम्मीदवार ही क्यों पहुंचते हैं। पिछले दो सालों से जितने उम्मीदवार फॉर्म भर रहे हैं उनमें से आधे ही परीक्षा देने पहुंच रहे हैं। समिति ने यूपीएससी से पिछले पांच साल में ली गई फीस की जानकारी भी मांगी है। इसके अलावा संसदीय समिति ने यूपीएससी से सिफारिश की है कि वह सिविल सेवा पीटी यानी कि प्रिलिमिनरी टेस्ट परीक्षा की आंसर की तुरंत पब्लिश करे। अभी पीटी परीक्षा के आंसर की फाइनल परीक्षा होने के बाद जारी की जाती है। संसदीय समिति ने विदेश सेवा में तैनात अधिकारियों की पोस्टिंग को लेकर भी सिफारिश की है। समिति ने सिविल सर्विस की समीक्षा में पाया कि जब पति पत्नी में से कोई एक ऑल इंडिया सर्विस और दूसरा विदेश सेवा में होता है तो उन्हें पोस्टिंग को लेकर दिक्कत होती है। आईएफएस के पास क्षेत्रीय पासपोर्ट ऑफिस या राज्यों के ब्रांच में निर्धारित पदों के अलावा पोस्टिंग का विकल्प नहीं होता है, लेकिन ऑल इंडिया सर्विस के अधिकारियों के पास डेपुटेशन राज्य से केंद्र में या केंद्र से राज्य में जाने का विकल्प होता है। इसलिए समिति ने सिफारिश की है कि ऑल इंडिया सर्विस के ऐसे अधिकारियों को एजीएमयूटी कैडर आवंटित किया जाए। एजीएमयूटी यानी अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मिजोरम और केंद्र शासित कैडर। इससे अधिकारियों को दिल्ली या उनके राज्यों में पोस्टिंग मिल सकेगी जहां उनके पति या पत्नी की पोस्टिंग होगी। आपके लिए तमाम जानकारी इकट्ठा की है हमारे साथी साकेत ने। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।